स्टार्टिंग में हम देखते हैं ब्याकुया बोलता है, रुकिया कुचुकी ने क्राइम किया है तो उसे सज़ा भी होगी। आज से 25 दिन बाद सेंट्रल एग्जीक्यूशन ग्राउंड में रुकिया को पनिशमेंट मिलेगी। यही फाइनल डिसीजन है सोल सोसाइटी का। नेक्स्ट सीन में ब्याकुया को पीछे से एक कैप्टन बोलता है, मेरा कॉम्प्लीमेंट है सिक्स स्क्वाड के कैप्टन से, उसका नाम गिन इचिमारू है। वो बोलता है कि आप अपनी बहन को सज़ा दिलवा रहे हो और आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आप सब सोल रिपर के लिए एक एग्जाम्पल हो। तभी दूसरा कैप्टन बोलता है, उसका नाम केनपाची ज़राकी है। वो बोलता है, तुम मजाक कर रहे हो, पागल मत बनो, तुम और स्क्वाड नाइन के कैप्टन ही खाली ऐसे सोल रिपर हो, मरने से डरते हो। तभी ब्याकुया बोलता है, तुम क्या चाहते हो मुझसे? तभी गिन बोलता है, हमें बस चिंता हो रही है सिक्स स्क्वाड के कैप्टन की, सब बुरा फील कर रहे हैं क्योंकि तुम्हारी सिस्टर एग्जीक्यूट होने वाली है इसीलिए। तभी ब्याकुया बोलता है, हमारी फैमिली से तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। तभी केनपाची बोलता है, क्रिमिनल नोबल फैमिली के रेप्यूटेशन को डाउन करते हैं। तभी ब्याकुया बोलता है, तुम कॉमनर्स को कब से नोबिलिटी के बारे में पता चल गया? तभी केनपाची बोलता है, मैं हमेशा से ही सेंसिटिव रहा हूँ, अगर तुम चाहो तो मैं क्रिमिनल का गला काट दूँ एग्जीक्यूशन से पहले ही। तभी ब्याकुया केनपाची को बोलता है, तुम्हारे अभी के लेवल से तो तुम किसी का गला भी नहीं काट सकते। तभी केनपाची और ब्याकुया के बीच फाइट होने वाली होती है। तभी गिन केनपाची को पकड़ कर लेके जाता है और ब्याकुया से माफ़ी मांगता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं टेसाई गड्ढे में से बाहर निकलता है। तभी हम देखते हैं इचिगो और उराहारा ट्रेनिंग फाइट करते हैं। तभी उराहारा अपनी स्वॉर्ड से इचिगो का मास्क तोड़ देता है और बोलता है, तुमने अपना गार्ड डाउन किया था तो मैंने तुम्हें मारा। तभी उराहारा इचिगो को बोलता है, तुम यही सोच रहे थे ना कि मैं एक सोल रिपर नहीं हूँ तो मेरे पास ज़ानपाक्टो नहीं होगी और मैं तुम्हें चोट नहीं पहुंचा पाऊंगा। तभी उराहारा बोलता है, जाग जाओ बेनिहिमे। तभी इचिगो शौक हो जाता है और उसको याद आता है कि ज़ानपाक्टो को जगाने के लिए उसका नाम बोलना पड़ता है। तभी उराहारा बोलता है, सारी ज़ानपाक्टो एक अलग नाम होता है और मेरी वाली का नाम बेनिहिमे द रेड प्रिंसेस है।
तभी उराहारा अपनी जानपाक्टो से इचिगो की जानपाक्टो को बहुत इजीली काट देता है। तभी एक और बार तभी एक और बार उराहारा अपनी जानपाक्टो से इचिगो की जानपाक्टो को काटता है, खाली हैंडल ही बचता है। तभी इचिगो भागता है। तभी इचिगो को वापस से जांगेत्सु दिखता है और वो इचिगो को बोलता है, तुम भाग क्यों रहे हो इचिगो, तुमने अभी तक मुझे नहीं बुलाया। तुम सामना करो इचिगो, और अभी तो तुम जान सकते हो तुम्हें डर ही हरा रहा है इचिगो। तुम्हारा खाली एक ही दुश्मन है और वो तुम हो इचिगो, तो तुम्हें डरना नहीं है। तभी इचिगो रुक जाता है और अपनी जानपाक्टो का नाम बोलता है, जांगेत्सु। तभी इचिगो की जानपाक्टो एक अलग शेप ले लेती है। तभी जिंटा टेसाई से पूछता है, ये कैसे जानपाक्टो है, उसका कोई हिल्ट और हैंड गार्ड नहीं है। तभी टेसाई शॉक हो जाता है। तभी उराहारा बोलता है, तुमने अपनी जानपाक्टो को अचीव कर लिया, अभी तुम तैयार हो नेक्स्ट लेसन के लिए। तभी इचिगो बोलता है, सॉरी मिस्टर उराहारा, पर अभी मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ अपनी पावर्स को। तभी इचिगो उराहारा पर अटैक कर देता है और उराहारा खुद को बचा लेता है, पर उसकी हेड टूट जाती है और उराहारा बोलता है, तुमने मेरी हेड को मार दिया, पर मैं बहुत खुश हूँ, तुमने एक ही शॉट में हरा दिया इचिगो। तुम एक डरावने बच्चे हो, तुम्हें पता है क्या तुमने लेसन थ्री क्लियर कर लिया। तभी नेक्स्ट सीन में हम उर्यू को देखते हैं, वो बोलता है, आखिरकार मैंने कर लिया, thank you sensei. फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं चैड अपनी पावर्स की प्रैक्टिस करता कर रहा होता है। तभी वो बिल्डिंग के दीवार को तोड़ देता है। तभी योरुइची बोलता है, तुम पागल, तुम अपनी पावर्स कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो और अभी यहाँ से भागो जल्दी। तभी योरुइची भी मन में खुश होता है और बोलता है, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा कि दोनों ने अपनी पावर्स को जल्दी जगा दिया इतने कम टाइम में। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं इचिगो खुद से बोलता है, जब उराहारा की शॉप में मेरी ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई उसके बाद मैं घर चला गया और वेट कर रहा हूँ कि सोल सोसाइटी का गेट कब खुलेगा, तो अभी मैं यहाँ पे हूँ।
अब ये मेरा लास्ट समर वेकेशन है। तभी केगो और इचिगो के डैड पागलपंती वापस से स्टार्ट करते हैं। तभी ओरिहिमे और तात्सुकी को ओरिहिमे तात्सुकी को अप्रिशिएट करती है वर्ल्ड मार्शल आर्ट चैंपियनशिप में सेकंड आने के लिए। तभी ओरिहिमे तात्सुकी को बोलती है कि मैं और मेरा भाई हर साल यहाँ आते थे और उसके पास एक एबिलिटी थी जिससे वो अपने हाथों में ड्रैगन फ्लाई को पकड़ लेता था। तभी तात्सुकी ओरिहिमे से पूछती है, क्या तुम अपने रिलेटिव्स को मिलने जा रही हो ये समर वेकेशन में? तो तुम जल्दी आना और सेफ रहना, ओके? तभी तात्सुकी बोलती है कि तुम्हें सही कहा, मैं सेकंड आई, मुझे खुश होना चाहिए और मैं सेकंड आई टूर्नामेंट में तो मैंने बहुत कुछ सीखा टूर्नामेंट से, thank you ओरिहिमे। तभी नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं इचिगो अपने बेड पर बैठा होता है और उराहारा के बात याद करता है कि आज से सात दिन बाद तुम एक रात के एक बजे अपने रूम के विंडो को खोल रख खोल कर रखना। तो इचिगो विंडो खुली रखता है। तभी बाहर से कुछ आता है और इचिगो के क्लोजेट में जाके लगता है। उसमें लिखा होता है, प्लीज़ जल्दी से उराहारा की शॉप के सामने आ जाओ। तभी इचिगो गुस्से में बोलता है, ऐसे मैसेज कौन भेजता है, ये कोई मर्डर सीन नहीं चल रहा है। तभी बचा हुआ रेड कलर का लिक्विड नीचे हो गिरने लगता है। उसमें लिखा होता है कि तुम अगर ऐसा सोच रहे हो कि ये एक डाइंग मैसेज है जो किसी के खून से लिखा हुआ है तो तुम्हारे अंदर कोई सेंस ऑफ ह्यूमर नहीं है। तभी इचिगो अपने घर से जा रहा होता है। तभी इचिगो के डैड ऊपर से नीचे गिरते हैं और इचिगो को एक लॉकेट देते हैं और बोलते हैं, ये एक लकी लॉकेट है, तुम्हारी मॉम ने दिया था तुम्हें देने के लिए। तो इचिगो बोलता है, तो ये आपने मुझे पहले क्यों नहीं दिया? तो इचिगो के डैड बोलते हैं कि ये तुम्हें हमेशा के लिए देना था, इसीलिए नहीं दिया था अभी तक। और बोलते हैं कि ये मैं वो लॉकेट तभी दे सकता हूँ जब तुम अपनी ट्रिप पर जाओ, ये गिफ्ट रखो अपनी मॉम की तरफ से। तभी इचिगो अपने पापा को बाय बोल के निकल जाता है। तभी हम देखते हैं इचिगो रुकिया के पास्ट याद कर रहा होता है और तभी इचिगो उराहारा की शॉप पर पहुंच जाता है और उराहारा चैट को देखकर पूछता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो चैट? तो चैट बोलता है, रुकिया ने मुझे एक बार बचाया था, इसीलिए मैं उसे बचाना चाहता हूँ। तभी हम वहाँ पे उरियू को भी देखते हैं। वो बोलता है, मैं कैसे भी सोल रिपर से हार नहीं सकता, इसीलिए मैं भी चलूँगा तुम्हारे साथ। तभी पीछे से ओरिहिमे भी आती है और योरोइची इचिगो से बोलता है कि तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है कि तुम्हारे फ्रेंड्स के अंदर एक अनोखी पावर है, वो तुम्हारी हेल्प करना चाहते हैं, तो तुम्हें उनको thank you कहना चाहिए। तो इचिगो शॉक हो जाता है कैट को बोलते देख के। तभी सब लोग उराहारा की बेसमेंट में जाते हैं। वहाँ पे उराहारा सोल सोसाइटी जाने का गेट दिखाता है और बोलता है, ये सेनकाईमोन है। तभी इचिगो सोल रीपर बनता है और उराहारा सेनकाईमोन के बारे में समझाता है, ये एक स्पिरिट पार्टिकल कन्वर्जन मशीन है। तुम्हें पता है कि सोल सोसाइटी एक स्पिरिट वर्ल्ड है। तब तक तुम्हें एक स्पिरिट फॉर्म में नहीं होगे तो तुम अंदर जाते ही मर जाओगे। इचिगो अंदर जाएगा, उसे कुछ नहीं होगा क्योंकि वो एक सोल रिपर है। और तुम लोग कन्वर्जन मशीन से होते हुए जाओगे तो तुम एक स्पिरिट बन जाओगे। पर इसमें एक प्रॉब्लम है, मैं इस गेट को खाली चार मिनट के लिए ही खोल सकता हूँ। अगर तुम लोग चार मिनट के अंदर क्रॉस नहीं कर पाए तो तुम हमेशा के लिए सोल सोसाइटी और ह्यूमन वर्ल्ड के बीच में हमेशा के लिए रह जाओगे। तभी ओरिहिमे बोलती है, हम ये कैसे कर पाएंगे? तो योरोइची बोलता है, तुम्हें अपने बॉडी और हार्ट को और सोल को एक साथ करना होगा और तुम्हें डरना बिल्कुल नहीं है और पीछे भी नहीं देखना जब तुम चलोगे तब। मेरे पीछे आओ अब तुम। तभी इचिगो और उसकी टीम सोल सोसाइटी के लिए निकल जाती है। तभी एपिसोड ख़त्म।